तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के वाईफाई की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन के वाईफाई में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप ये ओपन करना है, ब्लू कलर का जो फाइल का ऐप है इसे ओपन करना है, ठीक है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ना ये ऐप्स का ये ऑप्शन होता है, ऐप्स पे टैप करना है। अब देखिए इस वाले पेज में आपको यहाँ पे इंस्टॉल्ड जो ऐप है ना, इसके इसी लाइन में आपको है ना नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको ना एक ऑप्शन मिलता है मेटा सर्विस का, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो है ये वाला ऑप्शन मिलता है, मैं ये वाला मेटा सर्विस, मेटा सर्विस के ऊपर आपको टैप करना है तो आपका एक ये वाला पेज आएगा, ठीक है ना। मेटा सर्विस के ठीक नीचे आपको ये ऑप्शन मिलता है स्टोरेज का, स्टोरेज पे टैप करना है, ठीक है। अब देखिए आपको अगले पेज में एक क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, क्लियर कैच पे, तो आपका एक कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या, आपको जो है ना बैक पेज पे जाना है, ठीक है। अब इसके भी बैक पेज पे जाना है। यहाँ पर आपको ऊपर की साइड ये जो मेटा सर्विस की जो लाइन थी ना, सबसे ऊपर आपको ये, ये सिस्टम जो ऐप है, सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है, ठीक है। अब इसमें आपको नीचे स्टोरेज पे टैप करना है, तो यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, ठीक है ना। तो आपका इसका भी कैच का क्लियर कैच के सामने वाला डेटा जीरो कर देना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम आपको करना कि ये है कि मोबाइल फोन को ना एक बार ना रीस्टार्ट जरूर कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको जो है ना इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते ना, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना एक ऑप्शन शो होता है ये वाला erase all data factory reset, factory reset पे टैप करना है। तो अब आपको इस वाले पेज पे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन के वाईफाई की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके मोबाइल फोन के वाईफाई की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।